द्वार्का सेक्टर तेरे स्कॉन टेंपल में बड़ी धूमधाम से किर्ष्ण जन्मास्ट में मनाई गई लाखों की संखे में शिर्धालू भगवान किर्ष्ण के दर्शन करने पहुचे द्वारिका इसकॉन में भगवान किर्ष्ण के भजनों पर भक्त जूमते दिखे मंदिर परीसर में भक्तों की भीड बाल गोपाल की भक्ती में डूबी हुई नजर आई द्वारिका इसकॉन में भगवान किर्ष्ण का मन मोहक रूप दिखा रंग भी रंगे फूलों से मंदिर परी सर महक रहा था कनहिया का आशुरुवाद लेने के लिए हर उम्र के भक्त इसकॉन टेंपल पहुचे द्वारिका इसकॉन में स्कूली बच्चों ने मंच पर द्वारिका धीश के कई रूपों का चित्रन किया तो कृष्ण के कई गानों पर बच्चे नाचते हुए दिखाए दिये सामने बैठे सभी भक्त कनहिया की लीला का आनद ले रहे थे और इंतिजार कर रहे थे उस पल का जब काना जन्म लेंगे द्वारिका स्कौन में बाल गोपाल के जन्म की खुशी में खास्ता यारिया की गई तो आज आपका स्वागत है हमारे जन्माश्टमी महा महुस्तव 2018 में इसकौन द्वारिका सिक्टर 13 से बहुत ही सुन्दर महुस्तव बनाया जा रहा है जहां पर सभी विदेशी और हिंदुस्तानी मिलकर के हरे कृष्टमाहा मुस्तव की गूज में एकदम सराबोर हो गए है देखिए ऐसा है कि हमारे जो स्कौन सेंटर है इसमें इसकी फाउंडर आचारिया थे शिला प्रहुपाद शिला प्रहुपाज ने कहा उत्सव का मतलब है उत्साहा और उत्सव हमारे स्कौन केंदरों में इसलिए बनाया जाते हैं थाकि भक्तों के अंदर उत्साहा बना रहे हैं आज के समाज में इतनी तकलीफे हैं, इतनी परिशानिया हैं, क्योंकि उत्सव नहीं हैं, लोग भगवान को भूल गए हैं, अगर जीवन का सेंटर भगवान होते हैं, अगर भगवान केंद्र बिंदू होते हैं, तो हमारा जीवन उत्सहा पूर्ण और लास पूर्ण होता है उसी चीज को समझाने के लिए आज विविन प्रकार के कारीकरम चल रहे हैं जहाँ पर हमने स्कूली बच्चों को सिक्षाएं दी हैं कि कैसे वो नाट उत्सव जो कि कृष्ण भावन भवित हों उनको बंचन करें हमने स्कूलों में जाकर सिखाया है और उन स्कूलों से बच्चे आए हैं उनके पेरेंट्स आए हैं टीचर्स आई हैं और इस प्रकार से बच्चों का कॉंपडिशन हो रहा है विबिन प्रकार के सन्यासी महात्मा यहाँ पर आये हैं जिनोंने अपने प्रवचन दिये हैं और हमारे स्कौन के महान आचार्या श्रील प्रहुपाजी के रास्ते के अनुसार बताए रास्ते पर हम लोग चल कर के उस उससाफ पूरवक उससव को मना रहे हैं बहुती विषयष इंज़ाम है रात के 10.30 बजे हमारे जो विग्रह हैं उतसव विग्रह है उन भगवान विग्रह को पंडाल में लिजाया जाता है और वहां पर 1008 विबिन प्रकार की वस्तूँं से भगवान का एक विबिन अभिशेक किया जाता है और उस अभिशेक के अंदर विबिन प्रकार की तरल पदार्थ भगवान को उससे स्नान कराया जाएगा नवन वस्त्र पनाए जाएंगे नए प्रकार के वस्त्र दिये जाएंगे और बीस हजार से अधिक की संख्या में पंडाल में एक साथ लोग जोड जोड से महामंत्र का कीरतन करेंगे केंपल में भक्तों के लिए खाने की भी व़स्था की गई साथ ही भीड को देखते वे सुरक्षा की खास बंदोबस्त की गए चप्पे चप्पे पर सुरक्षा करमी तनात रहे और सीसी टीवी ने सभी पर अपनी पैनी नजरे रखी पुरा रेश आज भगवान कृष्ण की रग में रगा है मंदिरों में भगवान कृष्ण के भक्तों का ताता लगा हुआ है और सब भगवान कृष्ण की भक्ती में सराबोर है मंदिरों का नजारा देखने लायक है तरह तरह के कल्चरल प्रोग्राम किये जा रहे हैं जिसमें भगवान कृष्ण की रास लीला को दुखाया जा रहा है और सभी को बेसबरी से इंतिजार है रात 12 बजे का भगवान कृष्ण के जन्म का यानी जन्मास्ट में महत सवता ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए नेशन लाइप आईपी टीवी को सब्सक्राइब करें